कि अब बाड़ा साथ से लगातार कर रहे हैं और इसमें रामाइन की नौदिन की पूजा भी होती है और पाठ भी होता है और उसके बाद हम इस घूम के बैदान में है यहां पर आपको जो सामने रामण लिखाई दे रहा है इसकी उचाई 211 फीट है और यह विश्व का सबसे बड़ा रामण है और इसको बनाने पर हमें विश्व कारिगर और अपने इसे बांस के उसमें लागे क्योंकि बांस हमार लिए बहुत नुक्सवान दायक है अताय हमने इस सिल पर बनाया है और इसका देहन शाम को पांच मुझे होगा हमारे आधर्नी राम नात कोविंद जी को इन्हें इन्वाइट किया है वही आने की संभावना है और वही इसका देहन के लिए यह करेगे और यह देखिए यह हमारा मंच बना है पिछले साल हमारे आधर्नी पाननीय नरेंद मोजी ती इस और दो साल से लगाता रहे थैं कि वह बाहर होने के कारण इस आद नहीं है यह हमारी रामलिया का यह यह देखिए यह हमारा राममंदिर ने आज हवन होगा और इस आहूती के लिए रावन जरसे राक्षास को मारने के लिए हम आहूती देते हैं हवन करते हैं उसने भी हवन किये थे लेकिन हम प्रेम और सब्धामना के लिए करते हैं लेकिन उसका एंकार उसको ले गया जिसके कारण वह अपनी उसका को भादन बना उसे बता था के राम है और उसने प्रत्चोर लिया के प्रत्चोर लिया के यदि में तो विश्णु में मिअ धंका बजए गा और नहीं तो मैंन के हातों मार ले जाँगा तो इसमें मेर और के कर लियाने उसकी भावना थी और इस तरह से हमाई रामलिया का रामलिया सुसाथी के इतर देखिए इनकी शब्दों के साथ सबको जै श्री राम जै श्री राम करें